Hello friends, welcome to our channel तो friends, आज हम बात करेंगे MOOC test 13 के बारे में जो कि हमारा NTA UGC Net Paper 1 से रिलेटिड है इस MOOC test में हम People and Environment के 2018 के Current Affairs के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में हमने 10 MCQs को cover किया है तो friends, इससे पहले हम 12 MOOC test और upload कर चुके हैं अगर आप उन MOOC test को देखना चाते हैं तो आप हमारे चैनल पर playlist चेक कर सकते हैं और साथ हमने playlist का link भी आपको इसी वीडियो के नीचे description में provide करवा दिया है जैसा कि आप format जानते ही हैं आपको answer करने के लिए हरे question का 5 second का time मिलेगा आप जो है question के साथ साथ भी answer कर सकते हैं या फिर आप जो है आपने कितने question correct mark किये हैं आप उसे इसी वीडियो के नीचे comment करके बता सकते हैं तो फ्रेंस हमारा जो पहला question है वो है Day 2018 World Biodiesel Day इन शॉर्ट में WBD is observed on which date option A August 11, B 8 August, C August 10 या फिर option D August 9 So friends, World Biodiesel Day जो है हर साल option C 10 August को मनाया जाता है जहां पर जो है non-fossil fuels है यानि कि गैर जिवाशम इंदन है उनके importance के बारे में जो है awareness create की जाती है यानि कि जागरुकता पैदा की जाती है That's why जो है इस दिन को celebrate किया जाता है यानि कि to create awareness about the importance of non-fossil fuels और ये दिन जो है सर डॉल्फ डीजल की research experiments यानि के शोध परियोगों का भी सम्मान करता है यानि के honor करता है जिनोंने जो है 1893 में peanut oil यानि के मुंफली के तेल से जो है एक engine को चलाया था और भारत में अगर बात की जाए तो World Biodiesel Day जो है Ministry of Petroleum and Natural Gas द्वारा मनाया जाता है और 2018 World Biodiesel Day पर प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी ने Proactive and Responsive Facilitation by Interactive and Virtuous Environment Single Window Hub जो है लांच किया है इन शॉर्ट में कहेंगे हम इसे परिवेश इसका पूरा नाम आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और परिवेश का लांच प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी ने नई दिली के विज्यान भावन में किया और उन्होंने जो है उस दिन National Biofuels Policy 2018 बुक भी जो है रिलीज की है और जहां पर जो है Biofuels Policy का जो objective है यानिके जैविंदन नीती का उदेश्य है 2030 तक यानिके 2030 तक 20% ethanol blending यानिके 20% ethanol मिश्रन और 5% biodiesel blending यानिके 5% biodiesel मिश्रन तक जो है पहुंचने का उदेश्य है Q2. Nithiyah Aoyogs International Conference on Sustainable Growth Through Materials Recycling Policy Prescriptions was held in which city? Q2. New Delhi, Mumbai, Hyderabad, Kanpur Q2. Nithiyah Aoyogs International Conference on Sustainable Growth Through Materials Recycling Policy Prescriptions इस कोशन का जो करेक्ट आंत्र है वो है आप्शने न्यू डेली सब्सक्राइब नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर तर्ड विच स्टेट गवर्मेंट है लॉंच्ट अरूरल क्लीनिनेस और सेनिटेशन केंपेइन सवच्छमेव जैते यानि किस राज्य सरकार ने ग्रामेंट स्वच्छता और स्वच्छता अभियान स्वच्छमेव जैते लॉंच किया है आप्शने मद्यपरदेश, बीराज्यस्थान, सी गोवा या फिर आप्शन डी करनाटका जिसने जो है ग्रामेंट स्वच्छता और स्वच्छता अभियान यानि कि रूरल क्लीनिनेस और सेनिटेशन केंपेइन स्वच्छमेव जैते लॉंच किया है तो फ्रेंस हमारा नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर फोर, दी मद्यपरदेश गौवर्मेंट है रिसेंटली इनगुरेटेड़ दी 250 मेगावाट नैशनल थर्मल पावर कॉर्परेशन लेमिटेड इन शॉर्ट में एन्टी पीसी, सोलर प्लांट इन विच डिस्टिक्ट, य या फिर ऑप्शन डी जबलपूर, इस कोशन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन भी मंद्सोर, जहां पर जो है मद्यपरदेश के चीफ मिनिस्टर है शिवराज सिंग चोहान उन्होंने मंद्सोर जिले के गाउं सुवासरा में जो है 250 मेगावाट सोलर पावर प्लांट का उधगाटन किया है और जहां पर जो है NTPC यानि के National Thermal Power Corporation Limited ने स्टेट्मेंट दिया है कि इस प्रोजेक्ट में जो है 1500 क्रोड रुपे इन्वेस्ट किये गए हैं on non agricultural land पर यानि के गैर क्रिशी भूमी पर जो है 1500 क्रोड रुपे का निवेश किया गया है इस परियोजना म जहां पर जो है कहा गया है कि Zero Carbon Emission यानि के Carbon उस सर्जन जो है बिलकुल ही ना के बराबर होगा यह जो है Natural Ecosystem यानि के प्राकर्टिक परियावरन पर नाली को बिलकुल भी जो है effect नहीं करेगा और इन सभी चीजों को जो है ध्यान में रखते हुए बिजली का उत्पादन कि जा रहा है यानिके electricity जो है generate की जा रही है अगर देखा जाए तो अंडर दी मेकन इंडिया इनिशेटिव यानिके मेकन इंडिया पहल के तहट जो है यह जो है सबसे बड़ा सोलर प्लांट है जिसे डेवलप किया गया है domestically manufactured solar cells and modules यानिके ग्रेलू रूप से निर्मित सोर को कोशिकाओं और modules का यूज करके इसे डेवलप किया गया है सब्सक्राइब नेक्स्ट कोशन नंबर फाइव नेशनल ग्रीन ट्रिबुनल इन शौट में NGT has constituted a monitoring committee to oversee the Yamuna rejuvenation project who is the current chairperson of the NGT यानि के National Green Tribunal ने यमना काया कलब परियोजनों की निगरानी के लिए एक निगरानी समीती गठित की है तो आपको बताना है NGT के जो वर्तमान अध्यक्षा हैं वो कौन है आपके option है option है अनुप्रिया पटेल B. अदर्श कुमार गोयल C. फागन सिंग कुलस्ते या फिर option D. निता वर्मा आपके नेशनल ग्रीन ट्रिबुनल के जो current chairperson है वो है option B. अदर्श कुमार गोयल आपके नेक्स्ट कोशन है question number 6 which most advanced system of air quality and weather forecasting has been launched the union government in Delhi यनि के कौन सी वायू गुनवत्ता और मोसम पुर्वानुमान की सबसे उन्नत पढ़नाली दिल्ली में केंद्र सरकार द्वारा launch की गई है option A. सतार B. सहर C. सफर या फिर option D. सवर सफर जो है इस question का correct answer है जहां पर जो है Union Environment Minister है डॉक्टर हर्श वर्दन उन्हें ने जो है दिल्ली में इसे launch किया है सफरेंस हमारा नेक्स्ट कोश्चन कोश्चन नमबर सैवन दी यूनियन गॉर्वर्मेंट है डिकलेर दी एरिया अराउंड मुदुमलाई टाइगर रिजर्व इन शौट में MTR as an eco sensitive zone इन शौट में ESG सफरेंस दी MTR यानिके मदुमलाई टाइगर रिजर्व इस लोकेटेड इन विच स्टेट यानिके केंदर सरकार ने मदुमलाई टाइगर रिजर्व के आसपास एक eco sensitive zone के रूप में शेत्र गोशित कर दिया है मदुमलाई टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है मेलाडू में हमारा नेक्स्ट कोशन कोशन नमरेट हूँ है देट दी फर्स्ट मीटिंग ओव दी कावेरी वार्टर मैनेजमेंट फॉरटी इन शॉर्ट में CWMA इनके कावेरी जल प्रबंदन प्राधिकर्ण की पहली बैटक की अध्यक्षता किस ने की है औप्शने कविंदर H धोलकिया, D सूरेनात उपाध्य, C भगत सिंग, कोश्यारी या फिर औप्शन D S मसूद हुसेन सुफ्रेंस औप्शन D S मसूद हुसेन ने जो है कावेरी जल प्रबंदन प्राधिकर्ण की पहली बैटक की अध्यक्षता की है जहाँ पर जो है 2 जुलाई 2018 को कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथोरेटी की पहली मीटिंग सेंट्रल वाटर कमिशन इन शॉर्ट में CWC का आफिस न्यू दिली में है वहाँ पर जो है ये मीटिंग हुई और ये मीटिंग जो है तामिलाडू, करनाटक, केरला और पुड़ी चेरी स्टेट्स के बीच में जो है कावेरी नदी के पानी के साजा करनी यानि के ओवर शेरिंग के विवादों को यानि के डिस्प्यूट्स को सॉल्व करने के लिए ये मीटिंग हुई सफरेंस हमें अपने नेक्स्ट कोशन से पहले आपको बताना चाहेंगे अगर आपको जो है हमारी वीडियो पसन्द आती है तो आप जो है हमें सपोर्ट कर सकते हैं हमारे चैनल पर मैंबर्शिप लेकर मेंबर्शिप लेने के लिए आपको इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन के साथ एक जॉइन का बटन मिल जाएगा या फिर आप जब भी हमारा चैनल ओपन करते हैं तो वहाँ पर भी जो है आपको जॉइन का बटन दिख जाएगा जिससे आप प्रेस करकर हमारे चैनल पर मेंबर्शिप ले सकते हैं और साथी साथ हमने जो है इसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करवा दिया है ताकि हम आपके लिए फ्यूचर में और अच्छी वीडियो ला सकें अगर आप मेंबर्शिप लेते हैं तो आपको जो है एक कोशन पीडियो या डिटर्न में मिल जाएंगे वापिस हम अपने कोशन पर आते हैं जहां पर हमारा नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर नाइन विच्टेट वोस्त दी कॉन्फरेंस ओफ मिनिस्टर्स पर पावर नू अड रिनुएबल एनरजी ओफ स्टेट अंड यून तरिटर्टरीज अप्शने मद्य परदेश बी उडिशा सी रामलादू या फिर ऑप्शन दी माचल परदेश और जहां पर यह कॉन्फरेंस इनागरेट की गई यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट पर पावर अड नू रिनुएबल एनरजी आरके सिंग द्वारा फ्रेंस हमारा लास्ट कोशन है कोशन नबर टैन विस्टेट गॉर्णमेंट हैज लांच्ट अन्यू स्कीम पानी बचाओ पैसा कमाओ तू चेक डेपलेशन ओफ अंडर ग्राउंड वाटर यानि के भूमिगत पानी की कमी की जांच के लिए किस राज्य सरकार ने पानी बचाओ पैसा कमाओ की एक नई योजना शुरू की है ऑप्शने राज्यस्थान भी मध्यपरदेश सी उत्रपरदेश या फिर ऑप्शन डी पंजाब फ्रेंस वो स्टेट है ऑप्शन डी पंजाब जहांपर पंजाब सरकार ने एक न्यू स्कीम लांच की है पानी बचाओ पैसा कमाओ भूमिगत पानी की जांच करने के लिए यानिके फ्रेंस ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें आमने 10 mcqs को कवर किया नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी बाकी फ्रेंस अगर आपको किसी कोशन में डाउट है तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं दैन हम उस कोशन को डिसकस कर ले जिए थाकि आप फ्यूचर में हमारी कोई भी नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें